नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। chanakya neeti की एक और वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। chanakya neeti को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि अधूरा ज्ञान हमेशा घातक होता है। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप वीडियो की भावनाओं में खो जाएंगे और वीडियो को लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, आज के समय में अधिकांश लोगों को धन संबंधी सुख पाने के लिए अतिरिक्त काम करना पड़ता है। फिर भी बहुत ही कम लोग ऐसे होते हैं जो ज्यादा काम करने के बाद पर्याप्त प्रतिफल प्राप्त कर पाते हैं। इंसान को कुछ कामों में तो सफलता मिल जाती है, लेकिन कुछ ऐसे काम भी होते हैं जिनमें असफलता का मुंह भी देखना पड़ता है। यदि आप अपनी सफलता का प्रतिशत बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ एक chanakya neeti बताई जा रही है। इस नीति का ध्यान रखेंगे तो आपको ज्यादातर कार्यों में सफलता मिल सकती है। जब हम ज्यादा कामों में सफल होंगे तो धन संबंधी लाभ भी मिलेगा और इसी प्रकार हमारा धन संचय होने लगेगा। दोस्तों, chanakya neeti में बताया गया है, हमें कार्यों में सफलता प्राप्त करने के लिए हमेशा इन छह बातों का ध्यान रखना चाहिए। इन बातों का ध्यान रखकर काम करेंगे तो असफलता मिलने की संभावनाएं बहुत कम हो जाती हैं। दोस्तों, कौन सी हैं वो छह बातें, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। पहली बात, ये समय कैसा है। दोस्तों, आचार्य chanakya कहते हैं, वही व्यक्ति समझदार और सफल होता है जिसे इस प्रश्न का उत्तर हमेशा मालूम रहता है। समझदार व्यक्ति जानता है कि वर्तमान समय कैसा चल रहा है, अभी सुख के दिन है या अभी दुख के दिन है, इसी के आधार पर वो काम करता है। यदि सुख के दिन है तो अच्छे काम करते रहना चाहिए और अगर यदि दुख के दिन है तो अच्छे कामों के साथ हमेशा ही धैर्य बनाए रखें। दुख के दिनों में धैर्य खोने पर अनर्थ भी हो सकता है। दूसरी बात, हमारे मित्र कौन-कौन हैं। दोस्तों, हमें ये मालूम होना चाहिए कि हमारे सच्चे दोस्त कौन हैं और मित्रों के वेश में शत्रु कौन है। शत्रुओं को तो हम जानते हैं और उनसे बचते हुए ही कार्य करते हैं, लेकिन मित्रों के वेश में छिपे शत्रु को पहचानना बहुत जरूरी है। यदि मित्रों में छिपे शत्रु को पहचान नहीं पाएंगे तो कार्यों में असफलता ही मिलेगी।
ऐसे लोगों से आपको बचना चाहिए। साथ ही इस बात का भी ध्यान रखें कि सच्चे मित्र कौन है, क्योंकि सच्चे मित्रों की मदद लेने पर ही आपको सफलता मिल सकती है। यदि गलती से मित्र बने हुए शत्रु से मदद मांग ली तो आपकी पूरी मेहनत पर पानी फिर सकता है, यानी कि आप बर्बाद हो सकते हैं। तीसरी बात, यह देश कैसा है? दोस्तों, ये देश कैसा है, यानी जहां हम काम करते हैं वो स्थान, शहर और वहां के हालात कैसे हैं, कार्यस्थल पर काम करने वाले लोग कैसे हैं, इन बातों का ध्यान रखते हुए काम करेंगे तो असफल होने की संभावना बहुत कम हो जाती है। चौथी बात, हमारी आय और व्यय की सही जानकारी। दोस्तों, समझदार इंसान वही होता है जो अपनी आय और व्यय की सही जानकारी रखता है। व्यक्ति को अपनी आय देखकर ही खर्च करना चाहिए। जो लोग अपनी आय से अधिक खर्च करते हैं वो परेशानियों में अवश्य फंसते हैं। इसलिए धन संबंधी सुख पाने के लिए कभी आय से अधिक व्यय मत करना। आय से कम खर्च करेंगे तो थोड़ा-थोड़ा ही सही, लेकिन धन संचय हो सकता है। पांचवी बात, मैं किसके अधीन हूं? दोस्तों, हमें इस बात का हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि हमारा प्रबंधक, संस्थान या मालिक हमसे क्या चाहता है। हम ठीक वैसे ही काम करें जिससे संस्थान को लाभ मिलता है। यदि संस्थान को फायदा होगा तो कर्मचारी को भी फायदा मिलने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। अंतिम बात, मुझ में कितनी शक्ति है। दोस्तों, अंतिम बात सबसे जरूरी है। हमें ये मालूम होना चाहिए कि हम क्या-क्या कर सकते हैं। वही काम हाथ में लेना चाहिए जिसे पूरा करने का सामर्थ्य हमारे पास है। यदि हम अपनी क्षमता से अधिक काम हाथ में ले लेंगे तो असफल होना तय है। ऐसी सिचुएशन में कार्यस्थल और समाज में हमारी छवि पर बुरा असर पड़ता है। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के chanakya neeti से संबंधित वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि इन फ्यूचर हमारी सभी वीडियोस को आप आसानी से देख सकें। मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही motivational, inspiring, life changing video के साथ। तब तक के लिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस।